Welcome to Goldie's kitchen. Friends, अगर आप मेरा लेटेस्ट वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब का बटन क्लिक करके मेरे चैनल पे आप सब्सक्राइब हो जाइए और बेल आइकन को क्लिक करके आप मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन पा सकते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे मिल्क पाउडर पेड़ा, जो बनाने में बेहद आसान है और खाने में बड़ी स्वादिष्ट है। इस त्यौहार के मौसम में इसे ज़रूर बनाइए। सो फ्रेंड्स, चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है और फ्लेम को ऑन कर दिया है। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है तो चलिए अब इसमें हम 15 से 20 ग्राम बटर डाल देंगे। बटर मेल्ट होनी शुरू हो गई है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब इसमें हम मिल्क पाउडर ऐड कर देते हैं। मिल्क पाउडर को हमें लगभग एक से दो मिनट तक slow flame पे इसी तरह कंटिन्यू पकाते रहना है। एक से दो मिनट हो चुके हैं तो चलिए अब हम इसमें Condensed Milk डाल देते हैं। फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है और अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें मिक्सचर को जल्दी जल्दी कंबाइन करना है, अदरवाइज़ ये तले से चिपकने लगेगा। आप देख सकते हैं सारा मिक्सचर एक साथ कंबाइंड हो चुका है। तो चलिए अब इसमें हम मिल्क डाल देते हैं। यहाँ पर हमने चार से पाँच चम्मच दूध के अंदर हल्का सा फूड कलर डाल दिया था। आप चाहें तो केसर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपको ईज़िली अवेलेबल हो आप उसका इस्तेमाल करिए। इसे हमें कंटिन्यू इसी तरह हिलाते हुए पकाना है slow flame पे, अदरवाइज़ ये जलना शुरू हो जाएँगे। हमें इसे कंटिन्यू चार से पाँच मिनट तक इसी तरह पका लेना है। फ्लेम को हम स्लो ही रखेंगे। मिक्सचर हमारा ऑलमोस्ट पक चुका है तो चलिए अब इसमें हम हाफ़ टेबल स्पून इलायची पाउडर डाल देते हैं और इसे अगेन अच्छे से मिक्स करेंगे।
जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमने किसी भी तरीके का दूध या मावा का इस्तेमाल नहीं किया है। यहाँ पे हमने प्योरिटी का ध्यान रखते हुए Milk Powder का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो किसी भी ब्रांड का Milk Powder इस्तेमाल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मिक्सचर एकदम अच्छे से थिक हो चुका है। तो चलिए अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर लेते हैं और इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। यहाँ पे हमने एक बाउल ले लिया है। अब मिक्सचर को इसमें निकाल लेंगे। हमें इसे लगभग 30 मिनट तक इसी तरह छोड़ देना है ठंडा होने के लिए। 30 मिनट पूरे हो चुके हैं। आप देख सकते हैं ये ठंडा हो चुका है। तो चलिए अब इसके हम पेड़े बना लेते हैं। अपने हाथों पर घी या बटर लगाकर आप पेड़े बनाना शुरू करिए। और अब इस पे हम एक आलमंड चिपका देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर किसी भी तरीके के ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे किशमिश, पिस्ता और आलमंड का इस्तेमाल करूँगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, रेडी है हमारे Milk Powder के पेड़े। आप इसे किसी भी फेस्टिवल पे बनाइए और फ्रेंड्स इसी तरह देखते रहिए मेरा वीडियो। लाइक करिए, शेयर करिए और फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you friends. और फ्रेंड्स एक बात कहूँगी, आप इसे ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही टेस्टी है।